भजन सहिदा 104 अधाय 19 से 30 तक उसने नियत समयों के लिए चंद्रमा को बनाया है सूर्य अपने अस्त होने का समय जानता है तो अंधकार करता है तब रात हो जाती है जिसमें वन के सब जीव जन्तु घूमते फिरते हैं जवान से अहेर के लिए गरचते हैं और ईश्वर से अपना आहार मांगते हैं सूर्य उदय होते ही वे चले जाते हैं और अपनी मांधों में जा बैठते हैं तब मनुष्य अपने काम के लिए और संध्या तक परिश्रम करने के लिए निकलता है है यहोवा तेरे काम अंगिनित है इन सब वस्तुओं को तुने बुद्धी से बनाया है पृत्वी तेरी संपती से परिपूर्ण है इसी प्रकार समुंद्र बड़ा और बहुती चोड़ा है और उसमें अंगिनित जल्चर जीव जंतू क्या छोटे क्या बड़े भरे पड़े हैं उसमें जहाज भी आते जाते ह और लिव्यातान भी जिसे तूने वहाँ खेलने के लिए बनाया है इन सब को तेरा ही आसरा है कि तू उनका आहर समय पर दिया करे तू उन्हें देता है वे चुन लेते हैं तू अपनी मुठी खोलता है और वे उत्तम पधार्तों से त्रप्त होते हैं तू मुख फेर लेता है और वे घबरा जाते हैं तू उनकी सांस ले लेता है और उनके प्रांच शूट जाते हैं और मिटी में फिर मिल जाते हैं फिर तू अपनी और से सांस भेजता है और वे सिर्जे जाते हैं और तू धर्ती को नया कर देता है दूसरा कुरुंतियों तीसरा अध्याय साथ से अठरा तक यदि मृत्यों की वाचा जिसके अक्षर पत्थरों पर खोदे गए थे यहां तक तेजों में हुई कि मूसा के मुँपर के तेज के कारण जो घटता भी जाता था इसराइली उसके मुँपर दृष्टी नहीं कर सकते थे तो आत्मा की वाचा और भी तेजों में क् वाचा वभी उस तेज के कारण जो उससे बढ़कर तेजों में था कुछ तेजों में न टहरा क्योंकि जब वो जो घटता जाता था तेजों में था तो वो जो स्थिर रहेगा और भी तेजों में क्यों न होगा इसलिए ऐसी आशा रखकर हम हियाव के साथ बोलते हैं और जिसने अपने मुह पर परदा डाला था ता कि इस्राइली उस गटने वाले तेज के अंत को न देखे परंतु वे मतीमंद हो गए क्योंकि आज तक पुराना नियम पढ़ते सबें उनकी हृदयों पर वही परदा पढ़ा रहता है पर वह मसी में उठ जाता है आज तक जब कभ उनका हृदय प्रभु की और फिरेगा तब वह परदा उठ जाएगा प्रभु तो आत्मा है और जहां कहीं प्रभु का आत्मा है वहां स्वतंत्रता है परंतु जब हम सबके उगाडे चेरे से प्रभु का प्रताप इस प्रकार प्रगट होता है जिस प्रकार दर्पन में तो प्रभु के द्वारा जो आत्मा है हम उसी तेजस्वी रूप में अंश अंश करके बदलते जाते हैं। दूसरा इतिहास पैंटीस अध्याई बीस से सताइस तक। इसके बाद जब योशिया भवन को तयार कर चुका तब मिस्र के राजा नको ने परात के पास के करकमीश नगर से लड़ने को चड़ाई की और योशिया उसका सामना करने को गया परंतु उसने उसके पास दूतों से कहला भेजा है यहुदा के राजा मेरा तुझ से क्या काम आज मैं तुझ पर नहीं उसी कुल पर चढ़ाई कर रहा हूँ जिसके साथ मैं युद्ध करता हूँ फिर परमेश्वर ने मुझसे फूर्ते करने को कहा है इसलिए परमेश्वर जो मेरे संग है उससे अलग रह कहीं ऐसा न हो कि वो तुझे नश्ट करे परंतु योश्या ने उससे मुनमोडा वरन उससे लड़ने के लिए भेश बदला और नको के उन वचनों को न माना जो उसने परमेश्वर की और से कहे थे और मकीदों की तराई में उससे युद्ध करने को गया तद धनुर धारियों ने राजा योश्या की और तीर छोड़े और राजा ने अप गये वहां वो मर गया और उसकी पुर्खाओं की कबृस्थान में उसको मिटी दी गई यहुदियों और यरूश्या के लिए विलाप किया गिरमियाह ने योश्या के लिये विलाप का गीत बनाया और सब गाने वाले और गाने वालियां doen अपने विलाप के गितों में योश तिके जो काम उसने उसी के अनुसार किये जो यहवा की विवस्था में लिखा हुआ है आदी से अंति तक उसके सब काम इस्रायल और यहुदा के राजाओं के इतिहास के पुस्थक में लिखे हुए हैं दूसरा इतिहास 36 अध्याए 1 से 23 तक तब देश की लोगों ने योशिय यहा की पुत्र यहो आहाज को लेकर उसके पिता की स्थान पर यरुशले में राजा बनाया जब यहो आहाज राजे करने लगा तब वह 23 वर्षका था और तीन महीने तक यरुशले में राज्य करता रहा तब मिसर के राजा ने उसको यरुशले में राजगदी से उतार दि परंतु नको उसके भाई यहो अहाच को मिस्र में ले गया जब यहो याकिम राज्य करने लगा तब वो पचीस वर्ष का था और ग्यारव वर्ष्ट के रुशले में राज्य करता रहा उसने वो काम किया जो सके परमेश और यहोवा के दृष्टी में बुरा है उस पर बैबिलोन के राजा नबुगद नेसर ने चड़ाई की और बैबिलोन ले जाने के लिए उसको पीतल की भेंडिया पहना दी फिर नबुगद नेसर ने यहोवा के भवन के कुछ पात्र बैब बिलोन में था रख दिये यहो याकिम के और काम और उसने जो जो घिनों ने काम किये और उसमें जो जो बुराया पाई गई वो इसरायल और यहुदा के राजाओं के इतिहास के पुस्थक में लिखी है और उसका पुत्र यहो याकिन उसके स्थान पर राज्य करने लगा जब वर्ष की लगते ही नबुगत नेसर ने लोगों को बेच कर उसे और यहवा के बवन के मनभावने पात्रों को बैबिलोन में मंगवा लिया और उसके भाई सिद्धिक्या को यहुदा और यरुशलेम पर राजा न्युक्त किया जब सिद्धिक्या राज्य करने लगा तब वह 21 वर्ष का था और यरुशले में 11 वर्ष तक राज्य करता रहा उसने वही किया जो उसके परमेश और यौवा की दृष्टे में बुरा है यद्यपी यरमिया नभी यौवा की और से बाते कहता था तो भी वो उसके सामने देन न हुआ फिर नभुगत नेसर जिसने उसे परमे परमेश और यौवा की और न फिरे सब प्रधान याजकों ने और लोगों ने भी अन्य जातियों के इस घिनों ने काम करके बहुत बड़ा विश्वास घात किया और यौवा की भवन को जो उसने यरुशले में पवित्र किया था अशुद कर डाला उनके पूरवजों के प बचनों को तुच्च जानते और उसके नब्यों की हसी करते थे अतह यौवा अपनी प्रजा पर ऐसा जुझुला उठा कि बचने का कोई उपाय न रहा तब उसने उन पर कस्दियों के राजा से चढ़ाई करवाई और इसने उनके जवानों को उनके पवित्र भवन ही में तलवार से मार डाला और क्या जवान क्या कुवारी क्या बूढे क्या पके बाल वाले किसी पर भी कोमलता न की यौवा ने सभों को उसके हात में कर दिया क्या चोटे क्या बड़े परमेश्वर के भवन के सब पात्र और यौवा के भवन और राजा और उसके हाकिमों के और उसमें का सारा बहुमुलिय सामा नश्ट कर दिया जो तलवार से बच गए उन्हें वो बैबिलोन को ले गया और फारस के राज्य के प्रबल होने तक वे उसके और उसके बेटों पोतों के अधिन रहे यह सब इसले हुआ कि होवा का जोवचन इर्मिया के मुझ से निकला था वो पूरा हो कि देश अपने विश्राम कालों में सुक भोगता रहे इसलिए जब तक वो सूना पड़ा रहा तब तक अर्थात सत्तर वर्ष के पूरे होने तक उसको विश्राम मिला फारस के राज्य कुस्त्रू के पहले वर्ष में यहवा ने उसके मन को उभारा कि जो वचन इर्मिया के मों से निकला था वो पूरा हो इसलिए उसने अपने समस्थ राज्य में यह प्रचार करवाया और इस आश्य की चठ्या लिखवाई फारस का राजा कुस्त्रू कहता है स्वर्ग के परमेश्वर यहवा ने पृत्वी भर का राज्य मुझे दिया है और उ महां रवाना हो जाए